नमस्कार दोस्तों, darbhanga rocks में आपका स्वागत है। दरभंगा एयरपोर्ट पर कोहरे से निपटने का एक मेगा प्लान तैयार किया गया है। आज इसी की बात करेंगे कि आने वाले कुछ महीने बेहद कठिन हैं, बेहद चुनौती भरे भरे हैं, क्योंकि कोहरा सर पर है और यहाँ पर निर्बाध रूप से फ्लाइट ऑपरेशंस को लेकर के लगातार सवाल उठ रहे हैं कि आखिर इस बार कोहरे में कैसे उड़ान होगी और क्या पिछली बार की तरह लगातार फ्लाइट्स कैंसिल होगी। यात्रियों को असुविधा से बचाने के लिए एक अ, मेगा प्लान तैयार किया गया है दरभंगा एयरपोर्ट पर, और वो है एयरफील्ड लाइटिंग सिस्टम। जी हाँ दोस्तों, एयरफील्ड लाइटिंग सिस्टम यहाँ पर लगाने की प्रक्रिया चल रही है और पहले फेज़ का काम हो गया है, पहला सर्किट लगा दिया गया है, दूसरे सर्किट का काम चल रहा है जो फरवरी तक में पूर्ण होने की संभावना है। तो आज इसी की बात करेंगे कि कितनी बड़ी चुनौती और क्या होता है ये एयरफील्ड लाइटिंग सिस्टम, ये सब कुछ इस रिपोर्ट में बताएंगे आपको। तो पहली खबर यह है कि टाइम्स ऑफ इंडिया के हवाले से खबर है कि एजीएल यानी airfield ground lighting system to improve safety while landing at Darbhanga airport, यानी ये सेफ्टी को इम्प्रूव करेगा। और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने इंस्टॉल कर दिया है सर्किट जो है एरोड्राम ग्राउंड लाइटिंग सिस्टम का रनवे पर, दरभंगा एयरपोर्ट के रनवे पर। और इससे क्या होगा, इसका जो दूसरा, पहला तो हो गया है सर्किट, सेकंड जो सर्किट है उसको इंस्टॉलेशन करने का काम जारी है, जिससे कि विजिबिलिटी अगर 1200 मीटर है, 1200 मीटर है तो उससे अब फ्लाइट आराम से हो जाएगी। अभी 1600 मीटर की प्रेजेंटली जो है वो विजिबिलिटी है, जबकि इसको इस सिस्टम के आ जाने से 1200 मीटर पर आप कर सकते हैं। तो पहला जो सर्किट इंस्टॉल किया गया है वो 60 मीटर के लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस पर किया गया है इंटरवल, और सेकंड जो सर्किट लाइटिंग जो किया जाएगा रनवे पर वो 30 मीटर के डिस्टेंस पर किया जाएगा। तो इस तरीके से लाइटिंग सिस्टम का आ, काम चल रहा है और ये पूरा जो खर्चा होगा वो करीबन चार करोड़ की लागत से ये पूरा काम हो रहा है। तो यानी कि अब लाइटिंग सिस्टम के ज़रिए काम हो रहा है, क्योंकि कैट वन का भी टाइम है। तो ये लाइटिंग सिस्टम क्या देखिए, ये ये अप्रोच लाइट है और यहाँ से ये आ, ये जो एरिया है वो थ्रेशोल्ड एरिया होता है। थ्रेशोल्ड एरिया मतलब कि ये रेड जो आप लाइट देख रहे हैं दोनों तरफ, ये रेड लाइट है, यहाँ पर कोई अगर प्लेन है यहाँ पर आप लैंड नहीं कर सकते। यहाँ पर इससे आगे आप लैंडिंग एरिया है, ये वाला एरिया लैंडिंग एरिया है। तो यहाँ पर और ये एज लाइट है। तो ये जो रेड वाला जो एरिया आप देख रहे हैं, यहीं पर फ्लाइट का जो है वो या तो कोई फ्लाइट यहाँ पर, यहाँ पर कोई विमान अगर है यहाँ पर, तो इसीलिए वो एरिया को छोड़ा जाता है कि वहाँ पर टेक ऑफ या लैंडिंग के लिए, या फिर कोई विमान वहाँ पर है तो नहीं। तो ये पूरी लाइटिंग सिस्टम के ज़रिए ही जो है वो पायलट को जो मदद मिलती है कि वो एग्जैक्ट लोकेशन पर लैंड कराता है। और ये कैट वन से थोड़ा पहले का होता मामला, क्योंकि प्लानिंग ये है कि यहाँ पर कैट वन अप्रोच लाइट लगाई जाए, लेकिन ऑफिसर्स का कहना है कि दरभंगा एयरपोर्ट जो है वो अगले विंटर सेशन तक, अगले विंटर तक ये काम हो जाएगा। यहाँ पर कैट वन अप्रोच लाइट लग जाएगी, ऐसा अखबार के हवाले से कहा जा रहा है, जिससे कि विजिबिलिटी 1200 से 800 मीटर हो जाएगी।
जी हाँ दोस्तों, 800 मीटर जो है वो सफिशिएंट होगी यहाँ पर, क्योंकि इससे नीचे यहाँ विजिबिलिटी नहीं जाती है। और यहाँ के डायरेक्टर मनीष कुमार का कहना है कि once we will get the land, installation work for cat one will begin. ये अगर हमें लैंड मिल जाता है तो इसकी शुरुआत हो जाएगी। और यहाँ पर वो ये भी बता रहे हैं कि 1000 मीटर जो है यहाँ का जो पूरा जो एरिया है वो 1000 मीटर से नीचे नहीं जाता है विजिबिलिटी, इसलिए कैट वन लाइट सफिशिएंट है यहाँ पर। और इसकी तैयारी जो है वो तब होगी जब लैंड हैंडओवर हो जाएगा, जो 24 एकड़ ज़मीन जो मांगी गई है बिहार सरकार की तरफ से, और वो लैंड एक्विजिशन होने के बाद दिया जाएगा। तो उसमें अभी थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन ये उससे पहले जो लाइटिंग सिस्टम से जितना हो सकता है मैनेज, 1600 से 1200 लाने के का जो प्लानिंग है वो किया जा रहा है। यानी कि अभी 1600 मीटर है, उससे 1200 मीटर लाया जाएगा विजिबिलिटी, और उसके बाद 800 मीटर लाने की प्लानिंग है, वो तब होगी जब कैट वन अप्रोच लाइट लग जाएगा। तो ये तैयारी है। हालांकि अब देखना होगा कि इस बार विजिबिलिटी जो है वो 1200 रहता है या उससे नीचे जाता है या क्या स्थिति होती है, ये देखने वाली बात होगी। तो फिलहाल तो स्टेज वाइज काम हो रहा है, अब देखना होगा कि आने वाले दिनों में क्या स्थिति होती है और पिछले बार की तरह ही होती है या कुछ सुधार होता है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आप देखते हैं दरभंगा शर्मा से पर भी। शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।